Hello dear learners, welcome back to my channel. जैसे कि आपको मालूम है कि हम PERCEPTION के बारे में पढ़ रहे हैं, तो आज उसी का सेकंड पार्ट हम स्टडी करेंगे। इस पार्ट में आपके साथ मैं डिस्कस करूंगी PERCEPTION का PROCESS। उस PROCESS में इनपुट्स और PERCEPTUAL MECHANISM मैं डिस्कस करूंगी। सो आइए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। लेकिन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये ज़रूर कहना चाहूँगी कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप कंप्लीट सिलेबस मेरे साथ कर सकें। So let's start dear learners. This is PERCEPTION PROCESS. Slide को बहुत ध्यान से देखिए। सबसे पहले है परसेप्चुअल इनपुट्स। सेकंड में हमारे पास आता है PERCEPTUAL MECHANISM। MECHANISM के अंदर तीन पार्ट्स हैं, SELECTION, ऑर्गेनाइजेशन और इंटरप्रिटेशन। इस लेक्चर में मैं आपके साथ SELECTION वाला जो पार्ट है उसको कंप्लीट करूंगी। थर्ड स्टेप है परसेप्चुअल आउटपुट्स और लास्ट में आउटकम आता है behaviour. So let's start with perceptual inputs. Perceptual inputs का मीनिंग क्या है? परसेप्चुअल इनपुट्स होते हैं स्टिमुलाई। स्टिमुलाई कुछ भी हो सकता है, जैसे कि कोई इंफॉर्मेशन जो मुझे बाहर की इन्वायरमेंट से मिली, कोई न्यूज़ मिली, उसे इंफॉर्मेशन बोला जाता है। कोई ऑब्जेक्ट जिसे मैंने देखा, कोई इवेंट, कोई घटना हुई, पीपल जो लोग मुझे मिले या दिखे। स्टिमुलाई के बारे में मैंने PERCEPTION के फर्स्ट पार्ट में एक्सप्लेन किया है। अगर आपने वो पार्ट नहीं देखा है तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां से उसको देख सकते हैं। तो जो PERCEPTION के टाइम पे हमें स्टिमुलाई मिलता है वही इनपुट का काम करता है। इनपुट मिलते ही PERCEPTION का PROCESS स्टार्ट हो जाता है। अब इनपुट देता कौन है? इनपुट हमें देते हैं हमारे सेंसरी ऑर्गन्स। PERCEPTION के इनपुट्स में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग इनपुट है सबलिमिनल PERCEPTION। सबलिमिनल PERCEPTION का मतलब क्या होता है? देखिए, एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में कुछ एक स्टिमुलाई ऐसा होता है जो डायरेक्टली मेरे सेंसरी ऑर्गन्स जिसको रिकॉर्ड नहीं करते हैं, मतलब हमारा कॉन्शियस माइंड उसको रिकॉर्ड नहीं करता है। सबलिमिनल मैसेजेस या तो विजुअल होते हैं या तो ऑडिटरी होते हैं, मतलब या तो देखने वाले या तो सुनने वाले। इन्हें हमारा कॉन्शियस माइंड रिकॉर्ड नहीं करता, लेकिन हमारा सबकॉन्शियस माइंड इसको रिकॉर्ड कर लेता है। एक एग्जाम्पल देखो, यहाँ पर मैंने अमेज़न का लोगो लिया है। आपने बड़ी बार अमेज़न की साइट देखी होगी, मे बी शॉपिंग भी करी हो।
इसके नीचे आपको एक एरो दिख रहा है जिसे हम स्माइल समझ लेते हैं, लेकिन ये एक सबलिमिनल PERCEPTION का पॉइंट है। यहाँ पर वो आपको ये कहना चाह रहे हैं, ध्यान से देखो, एरो ए से स्टार्ट होता है और जेड पे खत्म होता है। मतलब वो आपको ये बता रहे हैं कि ए टू जेड जो भी आपकी नीड्स हैं, हर सामान हम आपको बेचते हैं। तो इस तरह के जो मैसेजेस होते हैं उन्हें कई बार हमारा कॉन्शियस माइंड रिकॉर्ड नहीं करता है। अब देखो, इसके साथ ही हमारा फर्स्ट स्टेप जो था वो कंप्लीट हो गया। परसेप्चुअल इनपुट्स मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिए। अब हम आगे सेकंड स्टेप के ऊपर, दोबारा मैं आपको वो चार्ट दिखा रही हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए। PERCEPTUAL MECHANISM, ये अब हम डिस्कस करेंगे। इसका पार्ट ए क्या है? SELECTION। सो स्टार्ट करते हैं SELECTION। SELECTION के अंदर दो पॉइंट्स हमने डिस्कस करने हैं, वो हैं एक्सटर्नल फैक्टर्स और इंटरनल फैक्टर्स। इसके बाद अगली अगले में मैं डिस्कस करूंगी ऑर्गेनाइजेशन, जिसके अंदर नाइन पॉइंट्स हैं, और सी पार्ट आता है इंटरप्रिटेशन। SELECTION को परसेप्चुअल सिलेक्टिविटी भी बोला जाता है। इसका मतलब क्या है? जब हम इन्वायरमेंट में जाते हैं तो कुछ एक चीज़ें मेरी अटेंशन को आ जाती हैं, जैसे कि हम कुछ ऑब्जेक्ट्स की तरफ हमारा ध्यान जाता है और उन्हें हम सिलेक्ट कर लेते हैं एज स्टिमुलाई, और उनके साथ हमारा जो PROCESS है सोच का वो स्टार्ट हो जाता है। तो हम कैसे ऑब्जेक्ट्स को सिलेक्ट करते हैं? देखते तो हम बहुत कुछ हैं, सुनते तो हम बहुत कुछ हैं, लेकिन उसमें से कुछ एक चीज़ें होती हैं जो मैं परसीव करती हूँ, जिनके ऊपर मैं सोचती हूँ। तो ऑब्जेक्ट्स की SELECTION के पीछे कई सारी चीज़ों का हाथ होता है, मेरी सोच, मेरी वैल्यू सिस्टम या मेरी नीड्स। तो हर एक इंसान का जो SELECTION का PROCESS होता है वो अलग होता है। जैसे मैंने पहले भी बताया कि ये एक सब्जेक्टिव PROCESS है, हर पर्सन का ये तरीका अलग होगा। तो स्टिमुलाई को सिलेक्ट करेंगे हम दो बेसिस के ऊपर, एक्सटर्नल फैक्टर्स और इंटरनल फैक्टर्स। अब स्लाइड में आप देख सकते हैं कि मैंने लिस्ट तैयार कर दी है, एक्सटर्नल फैक्टर्स कौन से होते हैं और इंटरनल फैक्टर्स कौन से होते हैं। अब हम एक एक करके इनको डिस्कस करेंगे। स्टार्ट करते हैं एक्सटर्नल फैक्टर्स के साथ। हाँ जी, सबसे पहला एक्सटर्नल फैक्टर है साइज। तो जो स्टिमुलाई आपको एनवायरनमेंट से मिल रहा है वो साइज में जितना बड़ा होगा उतनी अटेंशन वो आपकी लेगा, जितना छोटा होगा तो अटेंशन उसको कम मिलेगी। हो सकता है हम उसको इग्नोर ही कर दें, ध्यान ही ना दें। इंटेंसिटी, इंटेंसिटी के अंदर आता है कि जो ब्राइट चीज़ें होती हैं वो हमारे ध्यान को खींचती हैं, डल चीज़ों को हम इग्नोर कर जाते हैं कई बार।
कंट्रास्ट, लाउड चीज़ें। आपने बड़ी बार देखा होगा कि जो प्रोडक्ट की पैकिंग्स होती हैं वो काफ़ी ब्राइट कलर्स की होती हैं। बच्चों के प्रोडक्ट्स अगर आप ध्यान से देखें तो बहुत लाउड पैकिंग होती है ताकि वो बच्चों के ध्यान को अट्रैक्ट करें और बच्चा बोले कि मुझे ये चीज़ चाहिए। On the other hand dull चीज़ों के ऊपर हमारा ध्यान नहीं जाता, क्वाइट चीज़ें भी हमारे ध्यान से कई बार मिस हो जाती हैं। देन कम्स रेपिटिशन, बार बार देखना। ये माना गया है कि जो चीज़ें हम बार बार देखते हैं वो कभी ना कभी हमारे माइंड के ऊपर असर डालती हैं और हम उसकी तरफ अपनी PERCEPTION बना लेते हैं। नोवेलिटी, नोवेलिटी का मतलब होता है नई चीज़। तो नई चीज़ों की तरफ भी हमारा ध्यान अट्रैक्ट होता है क्योंकि हम जानना चाहते हैं कि भाई इसमें है क्या। देन कम्स फेमिलैरिटी, जो चीज़ें हमारे साथ अनफेमिलियर हैं, जिनके बारे में हमें नहीं पता, उन चीज़ों के बारे में आई गेट प्रोवोक्ड, मतलब मेरे मन के अंदर इच्छा हो जाएगी कि मैं इसके बारे में जानूं कि ये है क्या, और मेरा PERCEPTION PROCESS उसके लिए तेज़ी से चलेगा। लास्ट में मैंने लिखा है मोशन। दो तरह की चीज़ें हैं, एक है मूविंग। मूविंग चीज़ें ज़्यादा ध्यान अट्रैक्ट करती हैं एज़ कंपेयर टू वो चीज़ें जो स्टेशनरी इन नेचर हैं, यानी नॉन मूविंग है, एक जगह पर खड़ी हैं। अब इसको हम एक एग्जाम्पल लेते हैं और एक पॉइंट मैं आपको और डिटेल में बताती हूँ। अब देखिए, यहाँ पर मैंने एक्सटर्नल फैक्टर लिया है मोशन। दो इमेजेस मैंने लगाई हैं, एक में मैंने आपके साथ डिजिटल बिलबोर्ड लिया है, ये इंडिया की इमेज है, इसमें पेप्सी की एड डिस्प्ले हो रही है और ये डिजिटल है, जैसे आपके टीवी में चलती है उस तरीके से चल रही है। दूसरे के अंदर मैंने पेप्सी का ही बिलबोर्ड लिया है, लेकिन यहाँ पर वो स्टेशनरी है, एक इमेज की तरह है। और ये देखा गया है कि जो मूविंग चीज़ें होती हैं उसका हमारी PERCEPTION के ऊपर स्ट्रॉन्ग इम्पैक्ट आता है एज कंपेयर टू वो चीज़ें जो स्टेशनरी इन नेचर हैं। अब इसके साथ ही हमारी एक्सटर्नल फैक्टर्स की जो लिस्ट है वो कंप्लीट होती है। अब हम डिस्कस करेंगे इंटरनल फैक्टर्स। ध्यान से देखिए, इंटरनल फैक्टर्स के तीन पॉइंट्स हैं जो हैं पर्सनालिटी, मोटिवेशन एंड लर्निंग। आइए अब हम इनको डिस्कस करते हैं। सबसे पहला पॉइंट है पर्सनालिटी। पर्सनालिटी के बारे में मैंने आपको डिटेल वीडियो लेक्चर्स पहले भी दिए हैं, आप वहां से देख सकते हैं। लेकिन फिर भी उसको एक्सप्लेन करते हुए मैं आपको बताना चाहूँगी कि पर्सनालिटी का मतलब होता है कि एक इंसान की फितरत कैसी है। सबकी पर्सनालिटी एक दूसरे से अलग होती है। हमारे जो इंडिविजुअल डिफरेंसेस हैं उसी से हमारी पर्सनालिटी बनती है।
और साइकोलॉजिस्ट ने इस बात को प्रूव किया है कि हमारे बचपन के एक्सपीरियंसेस हमारे ऊपर बहुत असर डालते हैं और उसी से हमारी पर्सनालिटी शेप लेती है। तो डेवलपमेंट स्टेजेस में यानी बचपन से लेके बड़े होने तक जो जो हमारे साथ हुआ वो चीज़ें कॉन्शियसली और अनकॉन्शियसली दोनों तरीके से मेरे दिमाग के ऊपर असर डालती हैं और मेरी पर्सनालिटी को बना देती हैं। सेकंड पॉइंट है मोटिवेशन। मोटिवेशन का मतलब ये होता है कि हम किन चीज़ों के ऊपर ज़्यादा ध्यान देने के लिए उत्साहित हैं। लोग जो होते हैं वो PERCEPTION के लिए उसी स्टिमुलाई को सिलेक्ट करते हैं जो उनकी लाइफ में उस समय नीड होती है और उन चीज़ों को वो इग्नोर कर देते हैं जिनकी उन्हें कोई ज़रूरत नहीं है। इसको हम ऐसे समझ सकते हैं कि मान लीजिए आपने टीवी में कोई ऐड देखी, जिस प्रोडक्ट की आपने ऐड देखी आप उसी को लेने के बारे में सोच रहे हैं, तो मैच हो गई, आपकी जो नीड है वो उस ऐड के साथ मैच हो गई, तो आप मोटिवेट हो जाओगे उस चीज़ को लेने के लिए। ऑन दी अदर हैंड अगर आपने कोई ऐड देखी और वो चीज़ आपके पास पहले से है तो आप उस ऐड को इग्नोर कर दोगे क्योंकि उसकी आपको ज़रूरत नहीं है। अब इसको हम बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से या जॉब पॉइंट ऑफ व्यू से भी स्टडी कर सकते हैं। मोटिवेशन को बेटर समझने के लिए मैंने जॉब पॉइंट ऑफ व्यू से एक एग्जाम्पल ली है। यहाँ पर मैंने एग्जाम्पल ली है एक ऐसे एम्प्लॉय की जो अभी-अभी जॉब में नया आया है, तो उसकी नीड है एफिलिएशन की। वो चाहता है कि लोग मुझे जानें, मैं नए दोस्त बनाऊं ताकि काम में मेरा मन लगे। अब आप इमेज को ध्यान से देखिए, ऑफिस में टी ब्रेक हुई है तो सब लोग खड़े हैं, तो जो नया पर्सन आया है वो अकेला बैठ के चाय नहीं पिएगा, रेदर वो वहाँ पर जाएगा जहाँ पर उसके साथ काम करने वाले कुछ लोग खड़े हैं, ताकि वो एक इनफॉर्मल टॉक उनके साथ कर सके, उसकी दोस्ती हो सके, वो लोगों को जान सके। तो जिस हिसाब की हमारी ज़रूरत होगी उसी हिसाब से हम चीज़ों को परसीव करेंगे। Now comes third point, learning. देखो, हम सब अपनी लाइफ में हर मोड़ पर कुछ ना कुछ सीखते हैं, कुछ फेस करते हैं, कुछ अच्छा कुछ बुरा, कुछ लोगों को मिलते हैं, कुछ लोग अच्छे कुछ लोग बुरे। ये होते हैं हमारे लाइफ के एक्सपीरियंसेस और यही एक्सपीरियंसेस हमारी लाइफ में हमारी सोच को बनाते हैं। इसी PROCESS को बोला जाता है लर्निंग। तो मैंने अपनी लाइफ में जो भी एक्सपीरियंस किया उससे मेरा सोचने का एक ढंग बन गया। तो जब भी मैं किसी इंफॉर्मेशन को या किसी चीज़ को देखूंगी तो मेरे जो सेंसरी ऑर्गन्स होंगे वो उसी हिसाब से रिस्पॉन्ड करेंगे जो मैंने पुराने टाइम में सीख ली थी।
तो हमारा दिमाग जो होता है वो हर एक इंफॉर्मेशन को कंपेयर करता है अपने पुराने स्टिमुलाई से। जो भी लाइफ में हमारे साथ होता है हम उसे अपने माइंड में स्टोर कर लेते हैं और उसी हिसाब से हम फ्यूचर की परसेप्शंस फ्रेम करते हैं। लर्निंग को समझने के लिए हम यहाँ पर एक वर्बल रिस्पॉन्स सेट की एग्जाम्पल ले सकते हैं। जब हम एक फ्लो में बोल रहे होते हैं तो हमारा दिमाग उसे परसीव कर लेता है और चीज़ों को उसी तरीके से बोलता है। देखो, जैसे यहाँ पर Mac Donald, Mac Dowell, Macbeth, Mac Henry. अरे नहीं नहीं, अब मेरे ब्रेन ने दोबारा से सोचा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर पहले तीन जो वर्ड्स थे वो मैक से स्टार्ट हो रहे थे, तो मेरे ब्रेन ने यही रिस्पॉन्स को पकड़ा और लास्ट वर्ड को भी मैक हेनरी पढ़ दिया, जबकि वो मशीनरी था। This is known as learning कि हम जब सेम चीज़ को बार बार एक्सपीरियंस करते हैं तो हमारा PERCEPTION PROCESS इसी तरीके से चलने लग जाता है। लर्निंग की एक और बढ़िया एग्जाम्पल है कि कैसे हमारे के लाइफ के एक्सपीरियंसेस हमारी सोच को बनाते हैं। एग्जाम्पल देखिए, यहाँ पर मैंने दो मैनेजर्स को लिया है। फर्स्ट मैनेजर एक यंग मैनेजर है, सेकंड मैनेजर जो सूटेड बूटेड है वो एक सीनियर मैनेजर है। अब देखते हैं सोच का फ़र्क। जो यंग मैनेजर है वो सीनियर मैनेजर्स के बारे में ये सोचता है कि सीनियर लोगों को ज़्यादा चेंजेस पसंद नहीं है और वो बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट कर देते हैं पेपर वर्क में, यानी फाइल्स बनाने में, और साथ ही साथ जो शुरू से बने हुए रूल्स हैं वो उन्हीं को फॉलो करते रहते हैं और उसी में उलझ के रह जाते हैं। अब देखो perception of a senior manager. वो यंग मैनेजर्स के बारे में क्या सोच रहा है कि यंग मैनेजर्स जो हैं वो लाइफ में जो स्ट्रिक्ट डिसीजंस हैं उनको लेने में घबराते हैं। मान लो किसी कोलीग को काम से निकालना है या उसको डिमोट करना है तो ये डिसीजन लेने से पहले वो घबराते हैं। साथ ही साथ वो ये भी सोच रहा है कि जो यंग मैनेजर है वो पेपर वर्क और डिटेल्स के ऊपर ध्यान ही नहीं देता। अब यहाँ से हमें क्या समझ आ रहा है? ये एग्जाम्पल शो करती है कि किस तरीके से दो मैनेजर्स की सोच बनी। ये उनकी लर्निंग से ही बनी, जो उन्होंने अपने पास्ट एक्सपीरियंस से देखा उससे उनकी सोच बन गई। May be value, generation gap, जो भी उन्होंने देखा। सो, इस तरीके से हमारा ये टॉपिक कंप्लीट हुआ। Thank you.